अस्सलाम वालेकुम, मलिक सोहेल अपने YouTube channel Taameer With Sohail के साथ आपके लिए आज एक फैमिली घर लेकर आया हूँ। Bahria Town Islamabad में हूँ इस टाइम, सेक्टर सी में। लोकेशन बहुत अच्छी है, कंस्ट्रक्शन क्वालिटी ए वन है और इसकी आस्किंग प्राइस है 4 करोड़ 90 लाख रुपया। तो सबसे पहले बात करूंगा इसकी लोकेशन की। Bahria Town Islamabad का सेक्टर सी, जहां पे मलिक रियाज masjid, one of the biggest masjid, well in fact it is the biggest mosque in Bahria Town, वो अक्रॉस द रोड उस साइड पे यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस पर है। मेरे पीछे ये जो रोड आप देख रहे हैं ये मेन बुलेवार्ड है Bahria Town का। ये घर बुलेवार्ड बैक पे है। इसका क्या फ़ायदा है जी? फ़ायदा ये है कि इसकी बैक जो है वो हमेशा के लिए ओपन है, आपके पीछे कोई घर नहीं बनेगा, बैक व्यू हमेशा के लिए आप ही का रहेगा। लोकेशन वाइज बहुत अच्छी जगह है जी। उसके बाद एक्सेस रोड आप ये देख ही रहे होंगे, काफ़ी खुली एक्सेस रोड इसको दी गई है। यहाँ पे जो साइज़ है जी वो है 35-70 का साइज़ है, यानी कि यहाँ 35 इसकी जो है फ्रंट है, यानी इसकी चौड़ाई है, और लंबाई इसकी 70 है। This is the 10 marla size in Bahria Town. Access के बाद व्यूअर्स इसके फ्रंट एलिवेशन को ज़रा देखें जी। फ्रंट एलिवेशन इन्होंने बहुत ही यूनिक, बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत एलिगेंट रखी है। ये देखिए आपको रॉक वॉल का कितना खूबसूरत इस्तेमाल मिलेगा और टू टोन है जी। यहाँ पे मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा है। इसके अलावा ग्रिल वर्क इनका देखिए, विंडोज़ देखिए इन्होंने कितनी अच्छी यहाँ पे यूज़ की है। और उस सबसे बढ़ के छत पे ज़रा आप देखिए व्यूअर्स, ये जो है छत पे जो आपको जो पिलर्स टाइप नज़र आ रहे हैं ये काफ़ी पहले ये यूज़ किए जाते थे और मुझे बहुत ज़बरदस्त लग रहा है कि इन्होंने इसमें घर में इसको जो है एक तरह से रिवाइव किया है जी इस चीज़ को। ये बहुत ज़बरदस्त है। ये आज से कोई 10-15 साल पहले जो घर बनते थे उनमें इस्तेमाल होते थे। इसके अलावा यहाँ पे एक छोटा सा आपको लॉन एरिया दिया गया है। इस लॉन एरिया में आप अपने पौधे वगैरह, फूल वगैरह यहाँ पे कर सकते हैं।
फिर बढ़ते हैं इसके गैराज की तरफ। आइए जी व्यूअर्स, ये है गैराज एरिया। नीचे टाइल वर्क है, ऊपर सीलिंग वर्क है, सिंपल बट एलिगेंट। और यहाँ पे दो बाय दो की नीचे टाइल है। यहाँ पे आपको आपका मोटर एरिया, टैंक एरिया वगैरह दिया गया है। गैराज साइज की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एक बड़ी गाड़ी आपकी सिडान बासानी पार्क हो सकती है। बिकॉज ये डबल यूनिट घर है, यानी आप इसको चाहें तो दो मुकम्मल अलग हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं और उसके लिए आपको एक सेपरेट एंट्रेंस यहाँ से दी गई है जो कि आपको फर्स्ट फ्लोर पे लेके जाएगी। ये तो था व्यूअर्स इसके गैराज का। और उसके बाद बढ़ेंगे और आपको डिटेल में विजिट कराऊंगा अंदर क्या कुछ अवेलेबल है। व्यूअर्स, अंदर जब आप दाखिल होते हैं इस घर पे, सबसे पहले ये डबल डोर, एक अच्छी क्वालिटी के डोर्स यहाँ पे इस्तेमाल किए गए हैं। डोर डिज़ाइन ज़रा चेक करिए जी, ये देखें जी, ये डोर डिज़ाइन आपको अवेलेबल है। बहुत हैवी डोर नहीं है लेकिन क्वालिटी अच्छी है जी डोर्स की। इन डबल डोर के साथ आप दाखिल हो जाते हैं अपने लॉबी एरिया में जी। लॉबी एरिया में ये सोनी सी लाइट है जी सबसे पहले, और उसके बाद ये देखें जी, ये मुन्नू सा सेटअप आपको जो यहाँ पे दिया गया है बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। गुड आइडिया जी, गुड आइडिया। अच्छा जी, क्योंकि ये डबल यूनिट घर है, जैसे मैंने आपको इंट्रो में बताया था, ये डोर आपको फर्स्ट फ्लोर पे लेके जाएगा और इसको आप टोटली चाहें तो यहाँ से बंद भी कर सकते हैं। अगर आप इसमें ऐसा रखना चाहते हैं कि दो फैमिलीज रह रही हैं और वो टोटली आपस में जो है वो आप कह सकते हैं कि वो अलग-अलग रहना चाहते हैं, तो वो दरमियान में इसको शीट वगैरह लगा के बंद कर सकते हैं। या कुछ लोग इसको इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी घर ख़रीदते हैं कि हमने नीचे वाला फ्लोर खुद रखना है और फर्स्ट फ्लोर जो है हमने रेंट आउट करना है, तो आप यहाँ पे शीट लगाकर क्लोज कर सकते हैं। जो आपके टेनेंट्स हैं उसकी टोटली प्राइवेसी में सेपरेट एंट्रेंस है, वो वहाँ से आएंगे और वहीं से जाएंगे और जाते हुए खूबसूरत सा मिरर भी वो देखेंगे। काफ़ी बड़ा मिरर लगाया है जी इन्होंने। ठीक है जी, ये तो हो गया आपका डबल यूनिट का एंट्रेंस। उसके बाद जी लॉबी एरिया में वापस आते हैं। लॉबी एरिया में सबसे पहले राइट हैंड साइड पे आपको आपका Drawing Room मिलेगा और उससे भी पहले Drawing Room में जो गेस्ट वगैरह आएंगे उनके लिए वॉशरूम, पाउडर रूम। अच्छे जी, tile work up to the ceiling यहाँ पे इन्होंने किया है जी। और जो यहाँ पे इन्होंने सैनिटरी वर्क यूज़ किया है, सैनिटरी के इक्विपमेंट वगैरह यूज़ किया, वो भी अच्छी क्वालिटी का है और ये टर्किश यूज़ किया गया है मेरी मालूमात के मुताबिक। ये है जी आपका पाउडर रूम।
Drawing room देखें जी, नीचे दो बाई चार ग्रे और वाइट का खूबसूरत कॉम्बिनेशन टाइल का और ऊपर आपको सीलिंग वर्क मिल रहा है। सामने आपको ये नीश एरिया अवेलेबल है जिसमें ये लाइटिंग आपको नज़र आ रही होगी। राइट हैंड साइड पे आपकी डबल ग्लेज विंडोज़ और यहीं से आपको बाहर का व्यू भी नज़र आ रहा होगा। एक डोर आपका आपके TV Lounge को भी जाता है Drawing Room से, तो अगर आप चाहें तो इस डोर को खोल के इसको प्राइवेसी में आप इसको Drawing Room यूज़ कर रहे हैं, और अगर आप चाहें तो आप इसको मुकम्मल खोल भी सकते हैं ताकि ये वन यूनिट भी बन सकता है। वापस इधर से ही आएंगे जी लॉबी एरिया से। व्यूअर्स, ये है आपका TV Lounge। TV Lounge में आपको नीचे दो बाई चार की टाइल्स हैं, ceiling work simple but elegant ceiling work यहाँ पे आपको दिया गया है। सामने आपको मीडिया वॉल नज़र आ रही होगी along with the storage. Right hand side पे ये वॉल के ऊपर आपको डिज़ाइंस मिल रहे हैं। अगर मैं बात करूं इसके स्पेस की तो एक डिसेंट साइज़ का ये TV Lounge है और इस साइड से मैं अगर आपको दिखाऊं तो आपको आपका ग्राउंड फ्लोर प्रीटी मच एक फ्रेम में नज़र आ जाएगा। किचन जहां मैं अभी जा रहा हूं, नीचे दो रूम्स हैं, वन एंड टू। इस टाइम मैं खड़ा हुआ हूँ TV Lounge में। मेरी बैक साइड पे आपका Drawing Room अवेलेबल है। तो this is pretty much the view of your ground floor जी। सबसे पहले बढ़ते हैं किचन की तरफ। अच्छा, किचन में जाने से पहले इस घर में नीचे वाले फ्लोर पे क्लोज किचन दिया गया है, अनलाइक मैनी अदर हाउसेज जहाँ पे आजकल आपको ट्रेंड यही मिल रहा है कि किचन ओपन रखा जा रहा है। तो ये है जी किचन। अच्छा, ये जो डोर आपको नज़र आ रहा है व्यूअर्स, ये आपके बाहर एलीवे की तरफ लेके जाता है जहाँ पे आपका लॉन्ड्री एरिया वगैरह मौजूद है। और आइए जी किचन अब आपको दिखा दें। मार्बल टॉप के साथ आपको ये किचन अवेलेबल है जी। ये आपका सिंक एरिया है, यहाँ पे आपकी वेंटिलेशन के लिए डबल ग्लेज विंडो दी गई है। ये सामने आप जो देख रहे हैं ये सारे कैबिनेट्स आपके अवेलेबल हैं आपको स्टोरेज वगैरह के लिए, किचन स्टोरेज के लिए। ये जो शीट आप ऊपर लगी देख रहे हैं व्यूअर्स, ये प्रोटेक्टिव शीट है जो, अ, अभी just for the sake of, uh, protection from the dust and stuff ये उतारी नहीं गई। जब ये उतरेगी तो नीचे ये आपकी शीट है जी, ये चेक करें, ये शीट इस्तेमाल की गई है जो कि बिल्कुल आपको लुक देती है जैसे यहाँ पे टाइल है, बस एक्चुअली इट्स अ शीट।
सामने आपको आपका हॉब और हुड मिल रहा है, नीचे आपको दो बाय दो की टाइल वर्क है और ऊपर आपका हैंगिंग लाइट के साथ सीलिंग वर्क दिया गया है। अच्छा व्यूअर्स, किचन में कैबिनेट्स काफ़ी अच्छी तादाद में मौजूद हैं ताकि आप अपने किचन की जितनी भी एक्सेसरीज हैं, सोदा सल्फ, बर्तन वगैरह, वो सारा कुछ यहाँ पे इनमें स्टोर कर सकते हैं। और ये अच्छी तादाद में इनमें से एक ये रैक मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए जी, ये स्पाइस रैक आपको इसको कह लें, ये आपको है। और इसके अलावा ये देखिए जी, स्पेस देख कर लीजिए, नीचे भी शीट यूज़ की गई है ताकि आपकी सीपेज वगैरह जो है वो ना हो किचन कैबिनेट्स में। तो ये था तो व्यूअर्स आपका किचन, जो कि क्लोज्ड किचन है इस घर में। और वापस जब हम आएंगे TV Lounge में तो हम बढ़ेंगे अपने दो रूम्स की तरफ। पहले ये रूम आपको दिखाऊंगा क्योंकि यहाँ से आपको बुलेवार्ड का व्यू मिलेगा। सबसे पहले रूम स्पेस। अच्छा, ये व्यूअर्स चेक करें जी, यहाँ पे ये डबल ग्लेज विंडो और विंडोज़ काफ़ी तादाद में यहाँ पे दी गई हैं ताकि आपको सनलाइट और एयर वगैरह जो है वो मिलती रहे। और ये देखें जी, ये क्योंकि बुलेवार्ड की बैक पे ये घर है, ये सामने जहाँ पे आपको ट्रैफिक जाती हुई नज़र आ रही है, ये आपका मेन बुलेवार्ड है सेक्टर सी का। यहाँ से आपका बैक पे कोई घर नहीं बनना। इसका फ़ायदा ये है बुलेवार्ड बैक का कि ये व्यू आपका फॉर एवर ओपन रहेगा, आपकी बैक साइड पे, घर की बैक साइड पे कोई घर नहीं बनेगा। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है जी बुलेवार्ड का। अच्छा जी, वॉशरूम्स पे आ जाते हैं इस घर में। ये देखें जी, टाइल वॉशरूम में टाइल वर्क, जो सैनिटरी वर्क है वो बहुत अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल किया गया है। कंट्रास्ट है जी, नीचे आपको आपकी white bluish type white tiles मिल रही हैं और यहाँ पे आपको डार्क ग्रे के साथ ये अवेलेबल है। ये आपका सिंक एरिया, कमोड एरिया और शावर एरिया। ये room number one of the ground floor. Second room viewers आए देखें जी, सेकंड रूम में क्या अवेलेबिलिटी, यहाँ पे क्या क्या चीज़ अवेलेबल है हमें। राइट साइड पे आप जो ही दाखिल होते हैं आपको क्लोजेट एरिया मिलता है अप टू द सीलिंग, दो बाई चार की टाइल है जी नीचे। यहाँ पे काफ़ी decent size double glaze window है। और उसके बाद ये ज़रा चेक करें, वॉल पे ये खूबसूरत डिज़ाइन और एक बहुत ही खूबसूरत लाइट, और उसके बाद इस रूम का वॉशरूम।
बस यहाँ पे शावर कैबिन दिया गया है इस वॉशरूम में। इसके अलावा अगेन जो यहाँ सैनिटरी यूज़ की गई है वो टर्किश इम्पोर्टेड सैनिटरी है जी। ये देखिए जी, ये सामने आपको आपका सिंक एरिया, आपका शावर कैबिन और राइट साइड पे आपका कमोड एरिया। ये था आपका रूम नंबर टू। निस्बतन छोटा रूम है व्यूअर्स, अगर मैं आपको यहाँ से साइज़ दिखा सकूँ, ये है जी आपका रूम साइज़, निस्बतन छोटा है तो ये आपका सेकंड रूम होगा। अगर आप ग्राउंड फ्लोर पे मास्टर बेडरूम बनाते हैं तो वो आपका ये वाला बनेगा, ये बड़ा बेडरूम है आपका। लें जी इसको रैप अप करें जी, दो रूम्स ग्राउंड फ्लोर पे, ये TV Lounge आपको अवेलेबल है। ये आपका व्यू है जी TV Lounge की एक साइड से, सामने आपका Drawing Room है, यहाँ पे आपको क्लोज्ड किचन मिल रहा है और उसके बाद लॉबी एरिया, और लॉबी एरिया से ये स्टेयर्स जो कि फर्स्ट फ्लोर पे आपको लेके जाएंगी। आइए देखते हैं फर्स्ट फ्लोर पे क्या कुछ अवेलेबल है। राइट साइड पे ये देखिए जी, ये आपकी रेलिंग। ओके जी, फर्स्ट फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर पे सबसे पहले जब आप आते हैं तो आपकी नज़र पड़ेगी डेफिनेटली आपके इस खूबसूरत से TV Lounge पे। देखिए यहाँ पे सीलिंग वर्क कितना ज़बरदस्त इस्तेमाल किया गया जी, और ये जो आपका शैंडलियर टाइप लाइट्स हैं बहुत ही ज़बरदस्त इफेक्ट दे रही है उस सीलिंग के कॉम्बिनेशन के साथ। चलें पहले इसी को कवर करते हैं। TV Lounge है जी, सामने मीडिया वॉल है along with the storage area आपको नज़र आ रहा होगा, और ये वॉल डिज़ाइन के साथ ये है जी इसकी स्पेस। व्यूअर्स यहाँ पे जो आपको किचन दिया गया है वो आपको ओपन किचन दिया गया है, जिसकी सारी कैबिनेट्स जो हैं वो इस टाइम ओपन है, I think for ventilation purposes से आपको चले स्पेस का पता चल जाएगा जी कि कैबिनेट स्पेस क्या है यहाँ पे। सिंक एरिया और वेंटिलेशन के लिए डबल ग्लेज विंडो, ये है कैबिनेट्स, और अगेन यहाँ पे प्रोटेक्टिव शीट के साथ कैबिनेट यहाँ पे है। जब प्रोटेक्टिव शीट उतरेगी तो ये आपको खूबसूरत जो आप मार्बल टाइप या टाइल टाइप आप कह सकते हैं डिज़ाइन शीट का आपको अवेलेबल होगा, जो कम्बिनेशन कंबाइन हो के इस टॉप के साथ, मार्बल टॉप के साथ एक बहुत ज़बरदस्त लुक देगा। आपका होब और hood up to the ceiling, और ये नीचे भी आप देख लीजिए जी आपकी जो क्लोजेट्स हैं, किचन कैबिनेट्स वगैरह।
आपकी काफ़ी अच्छी तादाद में है ताकि आप यहाँ पे स्टोरेज वगैरह अच्छा कर सकें। ये व्यू है जी आपके किचन का, आपके TV Lounge से। अच्छा, जो आप फर्स्ट फ्लोर पे आते हैं व्यूअर्स, तो सबसे पहले जो आपको राइट हैंड साइड पे नज़र आता है ये आपका रूम। ये एक रूम जो कि रूम नंबर वन है और कुछ लोग अगर आप इसको एज आ सेपरेट यूनिट लेते हैं तो कुछ लोग इस कमरे को यूज़ करते हैं एज अ Drawing Room भी, तो इट्स अप टू यू। यहाँ पे एक बड़ा जो चीज़ आपको मिलती है हमेशा इस रूम में वो है आपकी एक्सेस, जो कि आपके टेरेस एरिया को एक्सेस देता है जी ये रूम। ये दिखाऊं आपको यहाँ से आपका व्यू क्या होगा जी, ये चेक करें जी। ये व्यू आपको व्यूज़ मिलेगा आपके टेरेस एरिया से और ये है वो बुलेवार्ड जिसकी मैं बात कर रहा था, जो फॉर एवर ओपन व्यू है आपका बैक साइड पे। ये Bahria Town का खूबसूरत व्यू। वापस बढ़ते हैं इस रूम की तरफ जी। व्यूज़ यहाँ पे कंसील्ड क्लोजेट्स राइट साइड पे आपको मिलती हैं। उसके बाद आपकी आप दाखिल हो जाते हैं अपने वॉशरूम में। टाइल वर्क देखिए कितना अच्छा यहाँ पे इस्तेमाल किया है इन्होंने। कंसील्ड कमोड एरिया और चेक करेंगे ज़रा, ज़बरदस्त डिज़ाइन है जी यहाँ पे इस मिरर पे, वेरी नाइस। वॉशरूम्स अच्छे हैं जी इस घर के, वॉशरूम्स काफ़ी स्पेशियस हैं। क्वालिटी, टाइल क्वालिटी, जो एक्सेसरीज़ की क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। रूम नंबर वन और ये आपका Drawing Room भी हो सकता है। रूम नंबर वन इसको हम फिलहाल कहेंगे। यहाँ से निकल के वापस आप TV Lounge में आएंगे और उसके बाद यहाँ पे आपके दो बेडरूम्स हैं जी। सबसे पहले इस बेडरूम को देख लेते हैं। ये है जी बेडरूम साइज़ आपका, डबल ग्लेज विंडो और ये देखें जी आपका बुलेवार्ड। यहाँ पे आपको सीलिंग डिज़ाइन के साथ ये वॉल का खूबसूरत डिज़ाइन मिल रहा है। क्लोजेट्स स्पेस चेक करें जी, अच्छी क्लोजेट स्पेस है यहाँ पे। और उसके बाद आपका washroom, shower area, commode area और ये है आपका सिंक एरिया जी। Room number two of the first floor और उसके बाद रूम नंबर थ्री।
नहीं जी, ये है आपका रूम स्पेस। आपको आइडिया हो जाएगा यहाँ से कि कितनी स्पेस आपको मिलेगी जी इस रूम में। यहाँ पे भी राइट हैंड साइड पे आपको आपकी क्लोजेट्स वगैरह अवेलेबल है। क्लोजेट स्पेस आपको इजीली नज़र आ रही होगी। डबल ग्लेज विंडो, दो बाई चार के नीचे टाइल्स यूज़ की गई हैं और ऊपर सीलिंग वर्क आपको मिल रहा है इस वॉल डिज़ाइन के साथ। इसके बाद मैं इस रूम नंबर थ्री का वॉशरूम आपको दिखाता हूँ। देखिए जी, ये वॉशरूम है आपका, सामने सिंक एरिया है। इसके अलावा आपका यहाँ पे ये देखिए शावर कैबिन, और यहाँ पे जो आपको सैनिटरी यूज़ की है ब्लैक कलर में, काफ़ी डिफरेंट लुक दे रहा है जी ये ब्लैक कलर। और ये आपका सिंक एरिया। राइट, एक दफ़ा फिर to give you an idea of the room space, this is the room space you will be getting in your third room on the first floor. और अब मैं वापस जा रहा हूँ आपके TV Lounge में। लीजिए, अगर फर्स्ट फ्लोर को थोड़ा जल्दी से रैप अप करें चीज़ों को, एक साइड पे खड़े होकर मैं आपको दिखा दूँ। आपका TV Lounge, मीडिया वॉल, यहाँ पे आपको ओपन किचन मिल रहा है, आपका वन बेडरूम, टू बेडरूम और उसके बाद आपका थर्ड बेडरूम बिल्कुल आपके स्टेयर केस के सामने, जो कि गेस्ट रूम या Drawing Room के तौर पे भी इस्तेमाल हो सकता है। उसके बाद व्यूअर्स यहाँ से ये स्टेयर केस जा रहा है, ये स्टेयर केस आपको लेके जाएगा आपके रूफ टॉप पे, जहाँ पे आपका maid room, servant room available है। आइए उसका आपको विजिट कराता हूँ। स्टेयर केस जो है वो आपका टोटल ब्लैक मार्बल में यूज़ किया गया है जी, और ब्लैक ही डोर है ऊपर। लें जी व्यूअर्स, आ चुके हैं हम इसके रूफ टॉप पे। व्यूअर्स, ये चीज़ जो मैंने आपको इंट्रो में बताई थी, बहुत अरसा पहले घरों में इस तरह के pillars, small pillars type, railing, in fact not pillars, railing type use की जाती थी। और आज मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है कि ओनर ने यहाँ पे इस तरह की रेलिंग इस्तेमाल की है। Bring back lots of memories जी। अच्छा, रूफ टॉप पे आपको एक dedicated room along with the washroom मिलता है, जो कि आपको आप अपने मेड्स वगैरह, सर्वेंट्स वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हैं। और उनके लिए जो एक्सेस है वो अलहदा से है, यानी कि वो अपना अलग रास्ता इस्तेमाल करेंगे इस स्टेयर केस के थ्रू, जो कि आपके घर की बैक साइड से एक्सेस करेगा जी।
व्यूअर्स, ये है जनाब व्यू इस टाइम Bahria Town Islamabad का और 10 मरले का 5 बेडरूम के साथ डबल यूनिट घर जिसकी आस्किंग प्राइस है 4 करोड़ 90 लाख रुपया। ये जो सामने सारे आप बिल्डिंग्स देख रहे हैं व्यूअर्स, ये main commercial area है Bahria Town का, जो कि बिज़नेस डिस्ट्रिक्ट कहलाता है। और आने वाले दिनों में कहा जा रहा है कि ये पिंडी islamabad का one of the biggest commercial hub होगा। तो लोकेशन वाइज बहुत अच्छा घर है जी ये। व्यूअर्स, आज मैंने आपको विज़िट कराया 10 मरला के इस खूबसूरत family house का डबल यूनिट 5 बेडरूम के साथ और लोकेशन बहुत ज़बरदस्त आउटस्टैंडिंग सेक्टर सी की Bahria Town Islamabad में। मुझे कमेंट्स में आप ज़रूर बताइएगा कि आपको घर कैसा लगा, विजुअल टूर आपको कैसा लगा। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारा चैनल, इस चीज़ का इंतज़ार करें, सब्सक्राइब करें चैनल, लाइक का बटन प्रेस किया करें और कमेंट्स में ज़रूर बताया करें कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। ऐसी वीडियोस को और इनसे रिलेटेड बाकी जितनी वीडियोस हैं अपने दोस्तों से, फ्रेंड्स से ज़रूर शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये क्वालिटी का स्टफ़ पहुंचता रहे। टिल नेक्स्ट वीडियो, अपना बहुत सारा रखिएगा ख्याल। मलिक सोहेल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।